ये ध्यान न किये, सफलता की दूसरी कुंजी, पहली कुंजी जिग्यासा, जो मुझे लगता है, हो सकता है, मुझसे लोग सहमत ना हो, दूसरी कुंजी है, धैर ये, धैर ये अपने आप में एक अद्बुत प्रसाद है मनुष्य को दिया हुआ, अगर पहला पत्थर जिस सम दशरत मांजी ने उस परवत पे मारा, तो लोग उस पर हसे, लेकिन उस ने धैरे पूरवक बीस साल पत्थर मारा, तो पहाड को रास्ता छोड़के खड़ा होना पड़ा, कि तू आदमी है, तू जीख जा, और मैं मानस बवन में खड़ा हूँ, मैं फिर वहीं पर आता हू राम का धहरे देखिए, राम का धहरे विश्नु का धहरे नहीं है, मुझे क्षमा करें, भगवान है विश्नु, लेकिन वो तटस्त धहरे है, आराम से लेटे हुए है, ख्षीर सागर में, शय्या बना के प्रेम पूरवक, माता लक्षमी पैर दबा रही है, उपर शेश्रा राम का धहरे तो जीवित रहते हुए उसी विवस्था का धहरे है, राम को प्रवोक करने की एक हरकत दुनिया नहीं छोड़ी, पुत्र के रूप में, सोचिए वो लड़का कैसा होगा, वो व्यक्ति कैसा होगा, जिसका राज्या भिशेक होना जा रहा है, और एक सेडिन मे वनवास मिल गया, इस पर दुखी नहीं है, यही राम होना है, यही राम होना है, लोग समस्ते हैं जंगल में पोस्टिंग, लोग समस्ते हैं कौने में पोस्टिंग, लोग समस्ते हैं वहां काम करना है तो कैसे काम होगा, मेलने तो पनिश्मेंट हो गया, यही अवसर है जो तक आयोध्या में रहे युवराज राम कहलाए श्री राम कहलाए और जब जंगल जाकर लोटे तो मर्यादा पुर्शुत्नम भगवान राम कहलाए इस पूरी यात्रा ने उन्हें भगवान मनाया इस धेरे ने उन्हें भगवान मनाया और अदुबत धेरे हैं उनके पास उन राम मैं अक्सर इस बात पर बहुत अंदर तक थिल रहता हूं राम अयोध्या से चले उस समय का सबसे बड़ा खांदान था वो हिंदुस्तान में जो कुछ भी बड़ा था उन्हीं क्या पैदा हुआ इक्ष्वाकू अज रगू दिलीप पुरुरवा ययाति नहुष दश्रत सब बड़े आदमियों नहीं क्या भारत का नाम जिस पर रखा गया वे भी उन्हीं क्या पैदा हुए भरत सब उन्हीं क्या पैदा हुए लेकिन उसके बाद भी जब राम एक वलकल पहन कर चले तो रास्ते भर में राजाओं को भी तो पता चला होगा कि भई दश्रत का परण हो गया सेना देदो जरा मैं चलूंगा उन्होंने ऐसा नहीं किया उन्होंने एक भी राजा को अपने साथ नहीं लिया उन्होंने रास्ते बर आप जैसे और हम जैसे लोगों को साथ लिया किनको सामान्य वंचितों को दलितों को उन्होंने वनवासियों को साथ लिया उन्हेंने मलाहों को साथ लिया, उन्हेंने माशबरी का आशिरवाद लिया, उन्हेंने केवट को साथ लिया, उन्हेंने वंचित सुग्रीव को कले लगाया, क्योंकि वो जानते थे कि जिस अनाचार से वो लड़ने के लिए जा रहे हैं, वहाँ धनिकों की राजाओं की नही इसको अपने बगल में दबाकर और उसने किले की दिवार का चक्कर लगा दिया था बाली ने जब हनुमान को बाधा है और हनुमान से रावन ने का कि तू मुझे जानता नहीं मैं कौन हूँ तो हनुमान ने क्या का हाँ जानता हूँ वो बाली वाला मैंने सुना था आपकी लडाई बहुत आप हरचे मेरा आप से हनुमान ने क्यों का ताकि उसका confidence लूज हो लेकिन भगवान जब बाली और सुग्रीव के जनपद में पहुँचे तो उन्होंने बाली का साथ नहीं दिया उन्होंने वंचित को चुना वो उसके साथ खड़े रहे जिसका अधिकार छीना गया जिसका राज्य छीना गया जिसकी पत्नी तारा का बलात अपरहन किया गया है और उन्होंने बाली का व्यद किया जबकि बाली भी उनका प्रशंशक था उनका भक्त था मरते समय बाल लगने के बाद प्रणाम की मुद्रा में बाली ने पूछा है भगवान से मैं बैरी सुग्रीव पियारा अवगुन का वननाथ मुही मारा मैं बैरी हो गया सुग्रीव आपका प्यारा हो गया मुझ में ऐसा कौना वगुन था मुझे मार दिया तो राम ने उसको उत्तर दिया कि अनुज वधू भगिनी सुतनारी चोटे भाई की पतनी भगिनी भेन सुतनारी बेटे की पतनी सुन सथ कन्यासम एचारी है मूर्क ये चारों बेटी के बराबर होती है इन्हें कुदश्टी बिलो कहीं जो है इन्हें गंदी दश्टी से जो देखता है उसका वद करने में पुण्डी मिलता है पाप नहीं होता है ये उसको उत्तर दिया उन्हें भगवान अगर भगवान की विजए अपने लिए होती अगर भेरे ना होता तो वो बाली को लेकर चल देते बाली हरा चुका था उन्हें का लिए बाली तू नहीं चाहिए तू नालायक है तूने इस छोटे भाई को मारा है इसकी पतनी कारण किया मैं तेरा तो वद करूँगा ये वंचीत है इसे लेकर चलूँगा तो राम ने क्या किया राम के साथ जितने लोग है राम का धहर या अद्भुत है और यहाँ जो अध्यापक है उनसे निवेदन है राम की लीडर्शिप क्वालिटी अद्भुत है राम ऐसे ही राम नहीं बने है मत पढ़िये हिंदू होकर इस परिसर में बहुत सारे इसलाम मतावलं भी हमारे दोस्त बैठे होंगे और किसी जाती धर्म के लोग बैठे होंगे कहानी की तरह पढ़िये और फिर देखिए कि राम जैसा लीडर कहीं नहीं है वो उस व्यक्ति की क्वालिटी को डेवलप करते हैं उसे इंस्ट्रेक्ट नहीं करते हैं उन्होंने सुग्रीव की क्वालिटी को डेवलप किया एक ऐसा डिप्रेस आदमी जिसका जिसकी पतनी का हरण हो गया, जिसका राज्य छीन ले गया, भाई ने लात मार के भगा दिया, उसको उन्हें ने कल्टिवेट किया, और सुग्रीव महारती के रूप में बना, और उस युद में सुग्रीव की महत्वण भूमिका रही, जिस समय हनुमान लंका के लिए रवाना हुएं, आप रामचे रित्मानस पढ़िये, आध्यात्मर रमान पढ़िये, श्रीमत वालमी की रमान पढ़िये, कंबन की रमान पढ़िये, कहीं नहीं लिखा हुआ कि उन्हें हनुमान से क्या का कि तुम क्या करना, आज हम कितने फ्रस्टेटिड हैं, आज हम कर आओ कि सीता कैसी है कहा है और उन्हें अश्रस्त करके आओ कि मैं आओंगा दो बात है इसके बाद का जो पूरा घटना क्रम है चोटा सा रूप बनाना अंदर जाना लंकिनी को मारना मा सीता को वह मुद्रिका देना फल खाना खुदी गिरफ्तार हो जाना आग लगा देना अगला काना मतलब वो राम का विजिटिंग कार्ड दे के आए है हम मतलब बता के आए हो कि जो आ रहा है हम उसका कार्ड है एक पैसा नहीं भगवान ने का कि वहां जाओ खुदी मतलब खुदी टेक ओफ खुदी लेंडिंग और सारा पैसा हनुमान का उसका रावन का भई अनुमान जबरदस्ती गिरफ्तार हुए स्वयम में देखने के लिए कि कौन है तो का गया भई इसकी बानर को पूछ से बह अपड़ा किसका रावन का बूले इस पर तेल लगा ओ तेल किसका रावन का जली किसकी अ अ बेस्ट एंप्लोई सर्वसेष्ट व्यक्ति कोई ना लुकर नहीं भगवान नाम के जीवन में जो दो कठिन समयायां दौना मरून ही पार लगई उनसे का गया कि मेरा भाई ये बीमार है सोचो राम पर कैसी बीती होगी भगवान नाम के जीवन का सबसे कठिन रात वो है जब उनके भाई को मूर्चा आई उस रात राम कितने भी पीश्वर हो मनुष्य रूप में जी रहे थे मन में ये तो आयो गया रहे उध्या जाके क्या कहूंगा पत्नी कहां अपरन हो गया भाई कहां युद में मारा गया ऐसे समय में हनुमान काम आये और हनुमान गये वहां कन्फूजन हो गया कि कौन से जीवनी बूटी मेडिकल स्टोरी लिया पूरा इसमें से देखलो कौन सी है तो दो बाते हुई पहली हुई जिग्यासा दोसरी हुई धैर्य तीसरी हुई आ आप लीडर्शिप डेवलप करेंगे आपके अंदर नेत्रत्वी की क्षमता डेवलप हो और नेत्रत्वी की क्षमता का सिक्षा से कोई मतलब नहीं है